गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल GAJENDRA CLASSES में। आज हम देखेंगे पर्यावरण Trick के साथ Part-3। उम्मीद है दोस्तों आपने Part-1 और Part-2 देख, जरूर देखा होगा। और लास्ट टाइम हमने जैसे दोनों क्लासों, अ, क्लासों में पहले हमने Trick देखा, फिर उसके बाद उस पर बेस्ड क्वेश्चन देखा। तो आपने भी, अ, रियलाइज़ करा होगा दोस्तों कि पहले हमने Trick देखी, उसके बाद क्वेश्चन किए, तो क्वेश्चन लगाने में कितनी आसानी हुई होगी। तो आज, आज भी वैसे ही हम पार्ट लेके आए, पहले Trick देखेंगे फिर उसके बाद उस पर बेस्ड क्वेश्चन देखेंगे। चैनल को दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसको पहुँचाइए। दोस्तों सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की जो बट-, बटन है उस पर प्रेस कीजिए, क्योंकि जब भी मेरा वीडियो आएगा तो आपको सबसे पहले, आ, आपकी इस पे स्क्रीन पे नोटिफिकेशन आ जाएगा। और आज जो क्वेश्चनों की Trick देखेंगे दोस्तों, ये एक, आ, प्रीवियस एग्जामों में आए हुए क्वेश्चनों पे बेस्ड है और बार-बार एक क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, इसीलिए मैंने इस, इस पे, अ, Trick बनाया है। और, अ, दोस्तों आप लोग इसे अच्छे से देखिए तथा उसके बाद इस पे बेस्ड आप क्वेश्चन लगाइए, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी टाइम रिपीट हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है दोस्तों राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान यह है दोस्तों आपका नागपुर में। नागपुर में Trick है दोस्तों इसकी, अभय ने शोध किया नाग पर। नाग मतलब नाग सांप पर, तो अभय ने शोध किया नाग पर। तो अभय से याद रखना है आपको अभियांत्रिकी, पर्यावरण अभियांत्रिकी, और शोध से शोध संस्थान याद रखना है आपको, और नाग से आप रिलेट कराना नागपुर से, नागपुर। ओके, तो अभय ने शोध किया ना, नाग पर। अभय ने शोध किया नाग पर, तो अभय से अभियांत्रिकी, शोध से शोध संस-, संस्थान हो जाएगा आपका, और नाग से नागपुर। तो, तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान हो गया आपका नागपुर में। या आप ऐसे भी रिलेट करा सकते हैं, अ, अभय गया नागपुर, अभय गया नागपुर, तो ऐसे भी रिलेट करा सकते हैं। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान हो गया आपका नागपुर में। सेकेंड है दोस्तों भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र। भूकंप की मापने वाला यंत्र यह है सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ Trick है दोस्तों इसकी, भूकंप का सीमा ने ग्राफ खींचा। भूकंप का सीमा ने ग्राफ खींचा, तो भूकंप से आपको याद रहेगा भूकंप की तीव्रता, सीमा और ग्राफ को एक साथ लेना है। ओके, सीमा और ग्राफ को, तो सीम, सीमा अगर जैसे सिस्मो में से, से आधा सा हटा दोगे तो उसमें भी सीमा मिलेगा और लास्ट में ग्राफ है, तो सीम, सीम, सीमा, सिस्मो, सीमा से रिलेट कराना है सिस्मो, सीमा से रिलेट कराना है आपको सिस्मो और ग्राफ से ग्राफ। तो भूकंप का सीमा ने ग्राफ खींचा, तो भूकंप से भूकंप की तीव्रता, भूकंप से लेना है आपको भूकंप की तीव्रता, सीमा ने ग्राफ, तो ने साइलेंट कर देना है, तो जैसे वहाँ स साइलेंट है, है ना, तो सीमा से सिस्मो में भी सीमा है अगर स, सिस्मो, ओके, तो सीमा ने ग्राफ खींचा, सीमा ने ग्राफ, सिस्मोग्राफ, तो भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र हो गया आपका सिस्मोग्राफ। थर्ड है दोस्तों, पर्यावरण का दुश्मन है, पर्यावरण का दुश्मन, एक पेड़ है जिसको पर्यावरण का दुश्मन कहा जाता है, तो उसका नाम है यूकेलिप्टस, यूकेलिप्टस। तो ट्रिक है दोस्तों इसकी, दुश्मन यू लिप्टोना, दुश्मन यू लिप्टोना, तो दुश्मन से पर्यावरण का दुश्मन हो जाएगा और यू लिप्टो से यूकेलिप्टस, यू लिप्टो से यूकेलिप्टस। तो पर्यावरण का दुश्मन है कौन सा पेड़ है दोस्तों, यूकेलिप्टस। तो ट्रिक ही बहुत आसान है, दुश्मन यू लिप्टोना, दुश्मन यू लिप्टोना, तो दुश्मन से आपको रिलेट कराना है पर्यावरण का दुश्मन, यू लिप्टोना से यू लिप्टो से यूकेलिप्टस, तो पर्यावरण का दुश्मन हो गया आपका दोस्तों यूकेलिप्टस। ऐसे भी आप रिलेट करा सकते हैं दोस्तों, आ, किसी का भी दुश्मन हो उस उसको भी आप लिपटने नहीं देते हैं, तो उससे भी आप याद रख सकते हैं, किसी भी दुश्मन को अपने पास नहीं आने देते, मतलब लिपटने नहीं देते, तो ऐसे भी आप रिलेट करा सकते हैं। तो पर्यावरण का दुश्मन हो जाएगा उससे भी आपका यूकेलिप्टस। फोर्थ है वायुयान उड़ते हैं, वायुयान उड़ते हैं, तो ये उड़ते हैं दोस्तों समताप मंडल में, समताप मंडल में। ट्रिक है दोस्तों इसकी बहुत ही आसान है, ममता गई वायुयान से, ममता गई वायुयान से, तो ममता से आपको रिलेट कराना है समता से। ओके, लास्ट टाइम भी हमने ममता को समता से रिलेट कराए थे, तो समता, समता से समताप मंडल बना था, है ना। तो ममता को रिलेट कराना है आपको समता से, तो सम, ममता से रिलेट करा दिया आपने समता से, तो समता से समताप मंडल और वायुयान से वायुयान, तो वायुयान उड़ते हैं समताप मंडल में। ट्रिक बहुत ही आसान है, ममता गई वायुयान से, तो जब भी ममता का नाम मतलब समता दिखेगा तो ममता से रिलेट कराना, तो ममता गई वायुयान से, ममता गई वायुयान से, तो वायुयान कहाँ उड़ते हैं, समताप मंडल में। फिफ्थ है मौसम संबंधी घटनाएं, मौसम संबंधी घटनाएं, तो ये मौसम संबंधी घटनाएं होती है आपकी क्षोभ मंडल में, क्षोभ मंडल में। फिर दोस्तों इसकी मौसम कितना शोभनीय है, मौसम कितना शोभनीय है, तो मौसम से हो जाएगा आपका मौसम संबंधी घटनाएं, और शोभ से लेना है आपको क्षोभ, शोभ से लेना है आपको क्षोभ। ओके, सेम सेम, सो शोभ से आपको रिलेट करना है क्षोभ, तो कौन से मंडल में क्षोभ आता है, क्षोभ मंडल में। तो मौसम संबंधी घटनाएं होती है क्षोभ मंडल में। तो बहुत ही आसान है, मौसम कितना शोभनीय है, तो मौसम से मौसम संबंधी घटनाएं, और शोभ से लेना है आपको क्षोभ, तो क्षोभ मंडल, तो मौसम संबंधी घटनाएं होती है आपकी क्षोभ मंडल में।
सिक्स है रेडियो और संचार। रेडियो और संचार ये है आपका आयन मंडल में। रेडियो और संचार ये है, ये होते हैं आपके आयन मंडल में। तो Trick है दोस्तों इसकी, रेडियो खरीदने पैसे, रेडियो खरीदने आपको पैसे लगेंगे और पैसे रहेंगे तो पैसे से ही आपकी बढ़ती है आय, है ना। पैसे आपके पास ज़्यादा रहेंगे तो आपकी आय बढ़ेगी, तो आय से मिल गया आपको, आय कहाँ मिल गया आपका आयन मंडल में, है ना। रेडियो खरीदने आपको पैसे लगते हैं, पैसे से बढ़ती है आपकी आय, तो रेडियो से आपको मिल जाएगा रेडियो, और आय से मिल गया आपको आय, आय कहाँ मिल गया आपको आयन मंडल में। और पैसों का ही संसार है, पैसों का ही संसार है, तो संसार से आपको याद रहेगा संचार, संसार से रिलेट कराना है संचार। तो आपको रेडियो खरीदने पैसे लगते हैं, पैसे से बढ़ती है आपकी आय, और पैसों का ही संसार है। तो रेडी, रेडियो से आपने रिलेट करा दिया रेडियो, संसार से आपको संचार रिलेट करा दिया, तो रेडियो और संचार, और पैसों से बढ़ती है आपकी आय, तो आय से आपने रिलेट करा दिया आयन मंडल में। तो रेडियो और संचार आपके कौन से मंडल में होते हैं, आयन मंडल में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये जितने भी क्वेश्चन है बार बार एग्जामों में आए हुए क्वेश्चन है, इसीलिए इनमें कंफ्यूजन होता है कौन से मंडल में क्या क्या होता है करके। तो इसीलिए आपको एक दूसरे से रिलेट करके बताया जा रहा है कि आप कभी भूल ही नहीं सकते। जितने भी ये आपके चार मंडल है दोस्तों, इन पे बार बार क्वेश्चन आते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन है, और इनमें क्या होता है आप लोगों को कंफ्यूजन होता है। दोस्तों यकीन मानिए आज के बाद आप एक बार इसे देखने के बाद आपको दोबारा इसमें कंफ्यूजन ही नहीं होगा। जहाँ भी आपको क्वेश्चन दिखेगा, आपको अगर ये Trick आपने देखा तो आपको तुरंत सारी चीज़ें याद आ जाएगी। सेवेंथ है सुनामी शब्द है, सुनामी शब्द है, तो ये जापानी शब्द है दोस्तों, जापानी शब्द है। तो Trick है इसकी, सुना लगा तो जापान का, सुना लगा तो जापान का। तो सुना से लेना है आपको सुनामी, सुना से लेना है आपको सुनामी, और जापान से लेना है आपको जापानी, जापान से लेना है आपको जापानी। तो सुनामी शब्द है आपका जापानी, सुनामी शब्द हो गया आपका जापानी। बहुत ही आसान Trick है दोस्तों, सुना लगा तो जापान खा, सुना लगा तो जापान खा, तो सुना से आपका सुनामी हो गया, जापान से हो गया आपका जापानी। ओके, तो सुनामी शब्द है आपका जापानी। एट्थ है दोस्तों C N G. C N G है compressed natural gas, compressed natural gas, इसको आप याद रखना है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। वैसे मैंने एक इसकी छोटी सी Trick बनाया है इसकी भी, तो आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, कम प्रेस से नेचर गहरो वाला, कम प्रेस से नेचर गहरो वाला। तो सी से आ, कम प्रेस से आपका कंप्रेस्ड याद रहेगा, कम प्रेस से कंप्रेस्ड, नेचर से नेचुरल, और गहरों के गैस से गैस। ओके, तो सीएनजी का फुल फॉर्म हो गया कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। आप डायरेक्ट याद रख सकते हैं, बट अगर आपको किसी को याद करने में, याद रखने में दिक्कत होती है तो आप उसको ट्रिक से ऐसे समझ सकते हैं, कम प्रेस से नेचर गहरों वाला, कम प्रेस से नेचर गहरों वाला। तो कम प्रेस से कंप्रेस्ड, नेचर से नेचुरल और गैस से गैस, तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो सीएनजी का फुल फॉर्म हो गया कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। नाइन्थ है वायुदाब को मापने का यंत्र। वायुदाब को मापने का यंत्र यह है दोस्तों बैरोमीटर। बैरोमीटर ट्रिक है इसकी, वायु का दाब अधिक था तो वायु को कहा जाता है हवा, वायु को कहा जाता है हवा। तो वायु, हवा का दाब अधिक था तो लोग बहरे हो गए। जो वायु, वायु था, वायु मतलब वायु का दाब अधिक था, वायु मीन्स हवा, हवा का दाब अधिक था तो जो लोग बाहर खड़े थे वो बहरे हो गए। तो वायु का दाब अधिक था तो लोग बहरे हो गए, वायु का दाब अधिक था तो लोग बहरे हो गए। तो वायु, वायु का दाब अधिक था तो वायु दाब से आप वायु दाब याद रखेंगे, तो इसको मापने वाला यंत्र, लोग बहरे हो गए तो बैरोमीटर, तो वायु दाब को मापने वाला यंत्र बैरोमीटर। ट्रिक ही बहुत ही आसान है दोस्तों। वायु का दाब अधिक था तो लोग बहरे हो गए, तो वायु दाब से आपका वायु दाब ओके, और लोग बहरे हो गए तो बहरे से आपका बैरोमीटर। तो वायु दाब को मापने वाला यंत्र बैरोमीटर, क्योंकि वायु का दाब ज़्यादा था, वायु बहुत ज़्यादा बह रही थी तो लोगों के कान बहरे हो गए, तो वायु दाब को मापने वाला यंत्र हो गया आपका बैरोमीटर। टेंथ है वायुमंडल की सबसे ठंडी परत। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है तो यह है मध्यमंडल। मध्यमंडल तो ट्रिक है इसका, ठंडी में ध्यान। ठंडी में ध्यान अच्छा लगता है दोस्तों, ठंडी में है ना, तो सभी, सब, सभी ऋतुओं को देखा जाए तो ठंडी में सबसे अच्छा लगता है। मतलब ठंडी में सारी चीज़ों का आपकी हेल्थ भी बनती है, पढ़ाई में ध्यान भी अच्छा लगता है, तो ठंडी में ध्यान अच्छा लगता है। तो वायुमंडल के सबसे ठंडी परत, ठंडी से आपका मिल गया ठंडी परत को, ठीक है। ध्यान से, ध्यान देखिए कौन से मंडल में आता है, मध्य मंडल में, है ना। आधा ध या ध्यान कौन से मंडल में आता है, मध्य मंडल में। तो ठंडी में ध्यान, तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत हो गई, ठंडी परत, तो ठंडी से ठंडी परत और ध्यान से आपको रिलेट कराना है मध्य, ध्यान से आपको क्या रिलेट कराना है, मध्य, मध्य मंडल। तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्य मंडल, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्य मंडल। आपकी दस ट्रिक हो गई दोस्तों। अब इस पे बेस्ड वो दस क्वेश्चन करेंगे। आपने पहले ट्रिक देखे, उसके बाद में इस पे ही बेस्ड जो क्वेश्चन देखते हैं। आप लास्ट टाइम भी एनालिसिस किया होगा दोस्तों, जितनी भी ट्रिक देखे उसके बाद अगर आपने क्वेश्चन लगाए होंगे तो एक भी क्वेश्चन आपने गलत नहीं किया होगा। तो आज भी अगर आपने शुरुआत से पूरी ट्रिक देखा होगा, इसके बाद अगर आप क्वेश्चन करेंगे तो आपका यकीन मानिए एक भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होगा। और ये जो क्वेश्चन आज मैंने लिया है ये सब एग्ज़ामों के प्रीवियस एग्ज़ामों में आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों, और ये बार बार रिपीट हुए क्वेश्चन है, काफ़ी टाइम बहुत बार आए हुए क्वेश्चन है दोस्तों। काफ़ी ध्यान से इनको एक से दो बार कम से कम आप इनको देखना। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान है। राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों नागपुर, है ना। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नागपुर। क्यों? क्योंकि जो अभय है, अभय ने कहाँ किस पे शोध किया था? नाग, नाग पर। अभय ने किस पे शोध किया था? नाग पर। या अभय कहाँ गया था? नागपुर। तो उसी से हमने ट्रिक लिए थे, अभय ने शोध किया नाग पर या अभय गया नागपुर। तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान आपका हो गया नागपुर। सेकंड क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र है। भूकंप की तीव्रता, भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ। क्यों? ट्रिक देखे थे हमने आप इसकी दोस्तों, भूकंप के आते ही सीमा ने ग्राफ खींचा, तो सीमा और ग्राफ किसमें दिख रहा है आपको? सिस्मोग्राफ में। तो आपका करेक्ट आंसर हो गया सिस्मोग्राफ। तो भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र सिस्मोग्राफ। क्वेश्चन थर्ड है, पर्यावरण का दुश्मन कौन है? कौन सा वृक्ष है? पर्यावरण का दुश्मन कौन सा है या कौन सा वृक्ष है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस है ना दोस्तों, ट्रिक दिखा था इसका, दुश्मन यू ना लिप्टो, दुश्मन यू लिप्टो ना, दुश्मन यू लिप्टो ना, तो यू लिप्टो से यूकेलिप्टस। तो पर्यावरण का दुश्मन कौन सा वृक्ष है? यूकेलिप्टस। दुश्मन यू लिप्टोना, दुश्मन यू लिप्टोना, तो यू लिप्टोना से यूकेलिप्टस। तो पर्यावरण का दुश्मन है दोस्तों यूकेलिप्टस। क्वेश्चन फोर्थ है, वायुयान उड़ते हैं, वायुयान उड़ते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा समताप मंडल में। समताप मंडल में। क्यों दोस्तों इसकी ट्रिक देखे थे, वायुयान से कौन उड़ी थी? ममता, है ना, ममता, ममता गई थी वायु, वायुयान से, ममता गई थी वायुयान से। तो ममता से हमने रिलेट किया था समता को, तो समताप मंडल में। तो वायुयान कहाँ उड़ते हैं? समताप मंडल में।
क्वेश्चन फिफ्थ है, मौसम संबंधी घटनाएँ होती है। मौसम संबंधी घटनाएँ होती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल में क्यों दोस्तों, ट्रिक देखा था इसका हमने, जो मौसम है कितना शोभनीय है, मौसम कितना शोभनीय है, तो शोभ से हमने लिया था क्षोभ को, शोभ से किससे, शोभ को रिलेट कराया था क्षोभ को दोस्तों। तो मौसम संबंधी घटनाएँ होती है आपकी क्षोभ मंडल में। क्वेश्चन सिक्स, रेडियो और संचार होता है। रेडियो और संचार होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका काय में, आयन मंडल में। रेडियो और संचार होता है आयन मंडल में। ट्रिक देखे थे दोस्तों इसकी, रेडियो खरीदने क्या चाहिए, पैसे, पैसे रहती है तो क्या होता है, आय बढ़ती है, है ना। तो आय से हमने लिए थे आयन मंडल, आय किसमें है, आयन मंडल में, आयन में, है ना, तो आयन मंडल में, और पैसों का ही संसार है, तो संसार से रिलेट कराए थे हमने संचार को। तो रेडियो और संचार होता है आपका आयन मंडल में, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रेडियो और संचार होता है आयन मंडल में। क्वेश्चन सेवेंथ है, सुनामी शब्द है। सुनामी शब्द है, सुनामी शब्द कहाँ से लिया गया है या सुनामी शब्द है कहाँ का है, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जापानी, है ना। करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका जापानी। क्यों, ट्रिक देखे थे दोस्तों इसकी, सुना लगा तो जा पान खा, सुना लगा तो जा पान खा, तो सुना से सुनामी और जापान से जापान, तो सुनामी शब्द है आपका जापानी, सुनामी शब्द हो गया आपका जापानी, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया जापानी। एट्थ क्वेश्चन है, सीएनजी है, मतलब सीएनजी का फुल फॉर्म है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। सी वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा compressed natural gas, compressed natural gas. Trick देखे थे दोस्तों इसकी आपने, कंप्रेस से नेचर गैरो वाला, कंप्रेस से नेचर गैरो वाला, कंप्रेस से नेचर गैरो वाला, तो कंप्रेस से कंप्रेस्ड, नेचर से नेचुरल, गैर के गैस से गैस, तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। तो आपका करेक्ट आंसर हो गया सीएनजी है compressed natural gas. Question ninth है, वायुदाब को मापने का यंत्र है। वायुदाब को मापने का यंत्र है, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया आपका बैरोमीटर। बैरोमीटर, वायुदाब को मापने का यंत्र बैरोमीटर। ट्रिक थी दोस्तों इसकी, वायुदाब, वायु मीन्स हवा, हवा बहुत ज़्यादा चल रही थी, दाब बहुत ज़्यादा था वायु का, तो जो लोग थे वो क्या हो गए थे, बहरे, तो बहरे से बैरोमीटर, तो वायुदाब को मापने का यंत्र हो गया आपका बैरोमीटर।
क्वेश्चन टेंथ है, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका मध्यमंडल। मध्य मंडल वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है कौन सी? मध्यमंडल। क्यों? ठंडी में ध्यान अच्छा लगता है, ठंडी में ध्यान अच्छा लगता है, ठंडी में ध्यान अच्छा लगता है, तो ठंडी में ध्यान अच्छा तो ठंडी से ठंडी परत, और ध्यान से ध्यान के कौन सी परत में आता है, कौन से मंडल में आता है दोस्तों? तो मध्य मंडल। तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत हो जाएगी आपकी मध्य मंडल। या आप ऐसे भी रिलेट करा सकते हैं, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है तो जो मध्य में ही, जो मध्य में रहेगा वो ठंडा रहेगा, जो मध्य में रहेगा वो ठंडा रहेगा। तो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है मध्यमंडल। तो उम्मीद तो आप सभी लोगों ने ट्रिक देखने के बाद सारे क्वेश्चन भी लगाए होंगे। तो सारे क्वेश्चन लगाने के बाद आपके सारे क्वेश्चन भी सही हुए होंगे, क्योंकि आपने जो ट्रिक देखे थे, पहले ट्रिक देखा उसके बाद आप लोगों ने क्वेश्चन लगाया, तो आ, सारे क्वेश्चन, उम्मीद है आप लोगों के सारे क्वेश्चन सही हुए होंगे। और यकीन मानिए दोस्तों, ये क्वेश्चन बार-बार एग्ज़ामों में आए हुए क्वेश्चन है, इसीलिए मैंने उनका ट्रिक बनाया है। और एक से दो बार आप इनको देख लेना, उसके बाद आपको कभी देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और ताकि हम अच्छे से अच्छा कंटेंट और आप लोगों के लिए लेकर आ, आएंगे। तो इसलिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करें। और जो सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों जो बेल आइकन की बटन होती है उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि जब भी मेरा वीडियो, नया वीडियो अपलोड होगा तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।